जैजनेंदर फ्रेंड्स आज हम सूजी से बना ब्रेड पीजा बनाने जा रहे हैं ब्रेड पीजा बनाने के लिए मैंने आपर दो से धाई कटोरी सूजी ली हैं कुछ ब्रेड स्लाइस एक कटोरी चाच एक चोटी कटोरी फ्रेश मलाई और कुछ वेजिटेबल्स का यूज किया हैं मैंने आपर शिम्ला मिर्च, गाजर, प्याज, गोबी और हरी मिर्च का यूज किया हैं आपके पास जो भी वेजिटेबल हो आप उसका यूज कर सकते हैं सूजी ब्रेड पीज़ बनाने के लिए हम सबसे पहले यापर सूजी का एक थिक बैटर तियार करेंगे सबसे पहले हम सूजी में चाच बाल देंगे और इसको अच्छे से मिला देंगे अब हम इसमे मलाई डाल देंगे अब एक एक करके सारी वेजिटेबल से इसमें मिक्स कर लेंगे यह देखिए हम इस तरीके से ठीक बैटर बना लेंगे अब हम इसमें कुछ मसाले अड़ करेंगे हम इसमें आदा चमच चिली फ्लेक्स एक चमच नमक और आदा चमच और अड़ी गन उडाल देंगे बैटर को और भी क्रीमी और चीजी बनाने के लिए आप इसमें मियोनिस भी एड़ कर सकते हैं अब अब इसमें काली मिर्च एड़ कर देंगे यह देखे हमारे बैटर बिल्कुल रेड़ी है ब्रेड पीजा बनाने के लिए हमने जो सूजी का बैटर तयार किया था अब हम इस ब्रेड स्लाइस पे लगाएंगे बेटर को हम स्लाइस पे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे यह देखिए बेड़ स्लाइस पे हमने बेटर को अच्छे से स्प्रेड कर लिया है पीजा बनाने से पहले हम पैन को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे आप डेड पीज़ा बनाने के लिए नॉर्मल तवे का भी यूज़ कर सकते हैं हल्का ग्रिस्पी होने के बाद में इसकी दूसरी साइड को भी सेक लें यह देखे हमारा बेड पीज़ा प्लेटिंग करने के लिए बिल्कुल तहीं आ लें झाल